नमस्कार विद्यार्थियों और मेरे प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल history hub में। आज हम शाहजहां के विषय में पढ़ेंगे और इससे जुड़े कुछ रोचक तथ्यों को भी जानेंगे और इसके साथ जो प्रश्न आते हैं उनको भी थोड़ा सा मैं समझाता चलूंगा आपको। तो सबसे पहले तो कुछ महत्वपूर्ण मैंने तथ्य डाले हुए हैं, उसके बाद उसकी जीवनी देखेंगे, उसके जो कार्यकाल में क्या-क्या विद्रोह हुए वो सब देखेंगे। और मैंने लास्ट में भी कुछ महत्वपूर्ण तथ्य डाले हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप जुड़े रहिएगा मेरे इस वीडियो के साथ शुरू से अंत तक। शाहजहां को मीर जुमला ने कोहिनूर दिया था, तो ये मीर जुमला जो था ये आपका गोलकोंडा का प्रधानमंत्री था। गोलकुंडा, जैसा कि आपको पता है, जो दक्कन था, दक्कन में जो साम्राज्य था उसमें गोलकोंडा, बीजापुर, अहमदनगर ये सब थे। तो गोलकोंडा का प्रधानमंत्री था मीर जुम-, मीर जुमला, इसने शाहजहां को कोहिनूर दिया और ये एक बहुत रिच व्यापारी भी था जो वहाँ का प्रधानमंत्री बन के रहा है। और आखिरी में मीर जुमला जो है ये औरंगजेब का भी साथ देता है जब हम उसका उत्तराधिकार का युद्ध देखते हैं। फिर इलाही संवत की जगह शाहजहां ने हिजरी संवत को शुरू किया और ये जो इलाही संवत है ये 1583 में अकबर ने शुरू किया था और उसकी जगह इसने हिजरी संवत को शुरू किया, जिसकी शुरुआत मानी जाती है 622 ईस्वी से, यानी कि जब आपके पैगंबर मोहम्मद साहब ने मक्का से मदीना की तरफ अपनी यात्रा की थी तो उस सन से इसकी शुरुआत मानी जाती है। और ये जो हिजरी संवत है ये है आपका हिजरी कैलेंडर, यानी कि इस्लामिक कैलेंडर के ऊपर है, जो कि चंद्र की गति के ऊपर, यानी कि जो आपकी मून की जो स्पीड है उसके ऊपर ये आधारित है, इसलिए इसको चंद्र कैलेंडर भी बोलते हैं। शाहजहां ने बुधवार को न्याय का दिन घोषित किया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके न्याय की प्रशंसा भी करते हैं काफ़ी जो ट्रैवलर्स आए हैं इसके काल में। इसके ऊपर मैंने एक अलग से लेक्चर लिया था कि कौन-कौन से ट्रैवलर्स, अ, मुगल काल में किस-किस शासक के अंतर्गत आते हैं और उन्होंने अपने क्या-क्या व्याख्यान दिए हैं। कश्मीर में इसने हिंदू मुस्लिम विवाह पर प्रतिबंध लगा दिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट एक फैक्ट है जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है कि किस मुगल शासक ने कश्मीर में हिंदू मुस्लिम विवाह पर प्रतिबंध लगाया। हिंदुओं के धर्म परिवर्तन के लिए एक अलग विभाग की स्थापना की इसने। और सल्तनत काल में हम देखते हैं कि ऐसा काम फिरोज शाह तुगलक ने भी कुछ ऐसा ही काम किया था, अलग विभाग बनाया था। 1633 में नए मंदिरों को बनाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया और 1636 में सिजदा और पैबोस, जो दो ऐसी प्रथाएं थीं दरबार में, सिजदा और पैबोस, उसको बंद करा दिया गया, उसकी जगह चार तस्लीम शुरुआत, अ, की शुरुआत की गई। तो ये सिजदा और पैबोस अगर आपको याद हो, मैंने सल्तनत काल में आपको बताया था कि बलबन ने शुरू किया था सिजदा और पैबोस, और ये फारसी परंपरा है, एक तरह से गैर इस्लामिक परंपरा है, इसलिए शाहजहां ने इसको बंद करवा दिया। और क्योंकि जो सिजदा और पैबोस है उसके लिए आपको शासक के सामने एकदम नतमस्तक होना पड़ेगा, और क्योंकि इस्लाम में मान्यता है कि आप, अ, जो अपने, अपने आप को जो नतमस्तक करेंगे वो केवल और केवल अल्लाह के सामने करना चाहिए, तो उसकी जगह इसने इसको बंद करा के चार तस्लीम की शुरुआत करा दी।
अब जान लेते हैं इसके प्रारंभिक जीवन के विषय में। तो जैसा आपको पता है कि जहांगीर का पुत्र था और इसके अलावा जहांगीर के तीन और पुत्रों के नाम आते हैं। सबसे पहले नाम आता है खुसरो। खुसरो खुसरो जो कि जहांगीर और मानबाई का पुत्र था। मानबाई जो कि मान सिंह, जो आमेर के मान सिंह, राजा मान सिंह है, उसकी बहन थी, उससे पुत्र सबसे पहले उत्पन्न होता है खुसरो। फिर उसके बाद नाम आता है खुर्रम, जो कि शाहजहां ही है। खुर्रम इसका बचपन का नाम था, इसको उपाधि दी गई है शाहजहां की। तो शाहजहां नाम ना समझिए, शाहजहां एक उपाधि है, आगे मैं बताऊंगा आपको कब मिलती है और क्यों मिलती है। खुर्रम के बाद आता है नाम परवेज का, परवेज, और उसके बाद आता है शहरयार। तो ये चार पुत्र थे, पांच पुत्र हैं शाहजहां के, जिसमें से शाहजहां, सॉरी, पांच पुत्र हैं जहांगीर के, जिसमें से शाहजहां को गद्दी मिलती है। और इसका जन्म होता है पांच जनवरी पंद्रह सौ बानवे लाहौर में। शाहजहां की माता, जैसे मैंने आपको बताया, जो खुसरो था उसकी माता थी मानबाई आमेर की, ऐसे ही शाहजहां की जो माता थी वो थी उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई। तो जगत गोसाई, इनको जोधाबाई भी बोला जाता है, जगत गोसाई भी बोल सकते हैं आप, और मलिका जहां का भी इनको खिताब दिया था जहांगीर ने। सोलह सौ आठ में शाहजहां को आठ हजार का मनसब दिया गया और इसे सोलह सौ ग्यारह में बढ़ाकर दस हजार कर दिया गया। लेकिन आपको ये चीज ध्यान रखनी है, मनसब जो दिया गया है ये इसको रैंक दी गई है आठ हजार की ओनली, ये इसका पद है। जबकि इसकी जो सवार की जो संख्या थी, सवार की संख्या हमेशा पांच हजार रही है, चाहे इसको आठ हजार का मनसब दिया या दस हजार का मनसब दिया, लेकिन इसको सवार रखने की जो अनुमति दी गई वो पांच हजार दी गई। तो आपको इसके लिए मनसबदारी के बारे में पता होना चाहिए। इसके ऊपर मैंने अलग से एक लेक्चर लिया हुआ है, मनसबदारी प्रथा पूरी समझाई है, मुगल काल में अकबर से कैसे शुरू होकर और औरंगजेब तक उसका किस तरह से डेवलपमेंट हुआ है, उसको हमने पूरा देख लिया था। इसका सोलह सौ पंद्रह में चित्तौड़ से संधि करने के उपलक्ष्य में, अब चित्तौड़ में कौन शासक था? चित्तौड़ में थे आपके अमर सिंह। अमर सिंह, तो हमने बहुत गहराई से इसको पढ़ा था जब हमने अकबर की बात की थी, अकबर और महाराणा प्रताप की बात की थी, उसका जहांगीर के बारे में मैंने आपको बताया किस तरह से उसने अभियान भेजे हैं बहुत सारे। तो उसमें चित्तौड़ का अभियान हमने आपको बताया था कि किस तरह से उसने चार अभियान भेजे थे चित्तौड़ में जब वो शासक बनता है उसके बाद से। और सोलह सौ पंद्रह में संधि करवाता है खुर्रम, उसमें रसद बंद कर देता है चित्तौड़ किले की, तो वो संधि के लिए मान जाते हैं क्योंकि जनता के ऊपर जुल्म हो रहे होते थे। तो इसी उपलक्ष्य में <clears throat> क्योंकि ये बहुत लंबी एक संघर्ष चला रहा था, बहुत लंबा, उस उपलक्ष्य में जहांगीर इसको पंद्रह हजार का मनसब देता है और शाह खुर्रम की उपाधि देता है। तो यहाँ पे इसको मिल जाती है शाह खुर्रम की उपाधि। अहमदनगर में मलिक अंबर को समर्पण कराने के लिए इसको तीस हजार का मनसब दिया जाता है और शाहजहां की उपाधि इसको इसी उपलक्ष्य में मिलती है। तो आपसे प्रश्न किया जाएगा कि शाह खुर्रम की उपाधि किस उपलक्ष्य में मिली और शाहजहां की उपाधि किस उपलक्ष्य में मिली। सोलह सौ बारह में खुर्रम का विवाह होता है आसफ खान की पुत्री अंजुमन बानो बेगम से, यही बनती है आगे चल के मुमताज, मुमताज महल, जिसके लिए ताजमहल बनवाया गया है, और यही है आपकी मुमताज महल अंजुमन बानो बेगम, जो कि आसफ खान की पुत्री है। अभी आसफ खान जो है ये कौन है? ये नूरजहां का भाई है।
तो ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान बनाते चलिए क्योंकि कनेक्ट करके चलेंगे तो पढ़ने में आसानी रहेगी और याद करने में आसानी रहेगी। नूरजहां जिससे शादी कर लेता है जहांगीर, उसी का भाई है असफ खां। जहांगीर की मृत्यु हो जाती है जब सोलह सौ सत्ताईस अट्ठाईस में, तो उस समय शाहजहां जो है दक्कन में था, क्योंकि इसको दक्कन की सूबेदारी दी गई थी, दक्कन की सूबेदारी दी गई थी। और इससे जब बोला जाता है कि कंधार में आक्रमण करो, तो उस समय क्योंकि नूरजहां का काल चल रहा होता है, नूरजहां के षड्यंत्रों का काल चल रहा होता है, तो ये जाता नहीं है और विद्रोह कर देता है, तो ये दक्कन में ही रहता है। और नूरजहां जो है क्योंकि शहरयार को बादशाह बनाना चाहती थी, जो शहरयार था वो नूरजहां की बेटी लाडली बेगम, लाडली बेगम का पति था लाडली बेगम, तो इसलिए जो नूरजहां थी वो शहरयार को बादशाह बनाना चाहती थी। और आसफ खान जो था, अब यहीं पे सारे समीकरण आपको समझ में आ जाएंगे। आसफ खान नूरजहां का जो कि भाई है, लेकिन क्योंकि वो शाहजहां का ससुर लगता है, उसकी जो बेटी है आसफ खान की, वो शाहजहां के साथ उसका विवाह हुआ है, तो वो हमेशा ये चाहेगा कि मेरा दामाद गद्दी पे बैठे और नूरजहां चाह रही है मेरा दामाद गद्दी पे बैठे। तो ये भाई बहन के बीच का टशन है। और आगरा की गद्दी पर इसीलिए जो आसफ खान होता है वो एक स्ट्रांग पोजीशन में होता है और दा, दावर बख्श को बिठा देता है। जब तक शाहजहां जो है वो दक्कन से लौट के ना आ जाए तब तक दावर बख्श को बिठाता है। और ये दावर बख्श कोई और नहीं है, ये है खुसरो का ही बेटा, शाहजहां के बड़े भाई का बेटा है खुसरो का दावर बख्श, और ये इसको बिठा देता है। और ये इसलिए बिठाता है कि बस शाहजहां को टाइम मिल जाए दक्कन से वहां तक आने का, सिंहासन खाली होगा तो नूरजहां को मौका मिल जाएगा अपने दामाद शहरयार को सिंहासन में बिठाने का। और इसी समय जो शाहजहां है वो 1628 में आगरा आता है और दावर बख्श को गद्दी से उठा दिया जाता है और उसको भेज दिया जाता है फारस। शहरयार को बंदी बना लिया जाता है और नूरजहां को अवकाश देगा, यानी कि इसको पेंशन ऑफ कर दिया जाता है दो लाख रुपए, दो लाख रुपए सालाना इसको पेंशन देके लाहौर भेज दिया जाता है। तो इस तरह से जो शाहजहां है वो गद्दी पे काबिज होता है। और जैसे ही वो गद्दी पे काबिज होता है तो बहुत प्रमुख दो विद्रोह होते हैं। पहला है बुंदेला राजपूत का विद्रोह। अब ये बुंदेला राजपूत के बारे में हम सुनते हैं जिस समय जहांगीर जो है वो अबुल फजल को, जहांगीर अबुल फजल को मरवा देता है वीर सिंह बुंदेला के हाथों, वीर सिंह बुंदेला। और इस वीर सिंह बुंदेला को पकड़ के जब इसके साथ जो व्यवहार होता है उसकी वजह से इसका जो बेटा है जुझार सिंह, ये जुझार सिंह जो है विद्रोह करता है और कई जो स्थान है मुगलों के जो अधिकृत जो स्थान थे उन पे आक्रमण कर देता है। तो शाहजहां तीन तरह से सेनाएं भेजता है, जुझार सिंह का समर्पण करवाता है और जुझार सिंह शाहजहां को एक हजार स्वर्ण मुद्रा, एक हजार स्वर्ण मुद्रा और करीब करीब पंद्रह लाख रुपए, पंद्रह लाख रुपए देना स्वीकार करता है। और जिसके बदले में शाहजहां इसको अपनी जागीर रखने देता है और इसको चार हजारी का मनसब देता है, यानी कि इसको जो मनसबदारी दी गई है वो चार हजार की है।
जिसका मतलब है चार हज़ार का इसको पद दिया गया है और चार हज़ार ही इसकी सवार रैंक भी थी। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है विद्रोह, वो है खान जहां लोदी का। और ये बहुत ज़्यादा भयानक विद्रोह था, क्योंकि जो बुंदेला राजपूत का विद्रोह था ये इतना ज़्यादा भयानक नहीं था, इसको काबू कर लिया गया था बहुत आसानी से। बट खान जहां लोदी जो है ये क्योंकि दक्कन में है और दक्षिण में ये सेनापति था और अहमदनगर के साथ मिलकर विद्रोह करता है। अहमदनगर जो कि राज्य था दक्षिण में, उसकी, उसके साथ मिलकर विद्रोह करता है। और शाहजहां बड़ी सेना लेके खुद वहां जाता है। खान जहां को बीजापुर भागना पड़ा, लेकिन खान जहां की को बीजापुर में भी ज़्यादा मदद नहीं मिलती। और आखिरी में ये करीब 1630 के करीब कलिंजर के पास, कलिंजर के पास युद्ध करते हुए खान जहां लोदी मारा जाता है। इसके बाद सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण आता है पुर्तगाली संबंध, क्योंकि हम देखते हैं विदेशियों का आगमन अकबर के समय से ही शुरू हो जाता है। जहांगीर के समय में वो अपने पैर पसारने लगते हैं और पुर्तगाली जो है वो जनता को बलपूर्वक ईसाई धर्म में परिवर्तित करने में लगे रहते हैं। हुगली के पास एक वाकया ये होता है कि मुमताज महल की दो दासियों को कैद कर लिया जाता है और जब उनको छोड़ने की मांग कर, की जाती है शाही परिवार से तो वो उसको खारिज कर दिया जाता है। तो शाहजहां यहाँ पे कासिम अली खान को भेजता है और हुगली को पूरी तरह से नष्ट करवा देता है। काफ़ी पुर्तगाली मारे जाते हैं और कुछ को कैद करके आगरा लाया जाता है। और अब्दुल हमीद लाहौरी, जिसने इतिहास लिखा है शाहजहां के समय का, ये हमको बताता है कि कुछ पुर्तगालियों ने इस्लाम स्वीकार कर लिया और जिन्होंने इस्लाम स्वीकार नहीं किया उनको जेल में डालकर बहुत तरह तरह की यातनाएं दी गई और उनकी जेल में ही उन्होंने दम तोड़ दिया, उनको मार दिया गया एक तरह से। दक्षिण की नीति सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी दो नीतियां बहुत इंपॉर्टेंट है, एक दक्षिण की नीति और दूसरे प्रश्न आते हैं आपके मध्य एशियाई नीति से। तो दक्षिण की जो नीति है, अब क्योंकि हमें पता है जहांगीर के समय में, या बल्कि हम देखें तो जो अहमदनगर है, अहमदनगर के कुछ हिस्सों को कब्जे में कर लिया जाता है, लेकिन बहुत सारा हिस्सा जो है अभी भी स्वतंत्र था। दौलताबाद का किला जो है अभी भी पूरी तरह से निज़ाम शाही जो थी वो पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुई थी और वहाँ पे निज़ाम शाही का अभी भी शासन चल रहा था। तो जो फ़तेह खान है, अब क्योंकि इसको दक्षिण के जो राज्य थे उसको अपनी साम्राज्यवादी नीति के तहत उसको विलय करना था, अहमदनगर का विलय करना था, तो ये इसने आक्रमण किया वहाँ पे अहमदनगर के ऊपर। परंतु ये जो आक्रमण था ये एकाएक नहीं हो गया था। ये जो फ़तेह खान था, ये फ़तेह खान कोई और नहीं है, ये मलिक अंबर का ही पुत्र है, मलिक अंबर का पुत्र है। और जो निज़ाम शाह, जो यहाँ का जो शासक था मुर्तज़ा निज़ाम, अहमदनगर का शासक है मुर्तज़ा निज़ाम, इसके और फ़तेह शाह के बीच में कुछ मतभेद हो जाते हैं, जिसकी वजह से मुर्तज़ा निज़ाम फ़तेह शाह को कारागार में डाल देता है। तो जब ये कारावास में डालता है, लेकिन उस समय मुगलों का संकट आ रहा होता है, तो इसको मजबूरन उसको छोड़ना पड़ता है फ़तेह खान को, क्योंकि फ़तेह खान जो है वो बहुत ज़्यादा प्रशासनिक रूप से बहुत स्ट्रांग था उस समय, तो ये छोड़ देता है उसको। लेकिन जब ये छोड़ता है उसके बाद भी इसको ऐसा लगता है फ़तेह खान को कि मेरी तो बेइज्जती हुई है, दुर्व्यवहार हुआ है मेरे साथ, तो ये शाहजहां के साथ बातचीत करना आरंभ कर देता है। और शाहजहां के साथ बातचीत आरंभ करने के बाद ये मुर्तज़ा निज़ाम खां को कारागार में डाल देता है। मुर्तज़ा निज़ाम खां को डाल देता है जेल में।
और इसकी जगह इसका एक अल्पवयस्क पुत्र जिसका नाम है हुसैन शाह, हुसैन शाह को ही बैठाता है गद्दी पे। और हुसैन शाह को गद्दी बैठा के ये शाहजहां के साथ एक तरह से समझौता कर लेता है और शाहजहां को दौलताबाद का किला सौंप देता है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा युद्ध करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, अहमदनगर का विलय कर लिया जाता है और हुसैन शाह जो इसका बेटा है उसको मरवा दिया जाता है। बीजापुर के आदिल शाह ने भी 1636 में अधीनता स्वीकार कर ली और गोलकोंडा ने भी इसी तरह से इसकी अधीनता स्वीकार कर ली। लेकिन ये जो अधीनता स्वीकार करना है गोलकोंडा का और बीजापुर का, ये पूरी तरह से इसका विलय नहीं हुआ था अभी तक। गोलकोंडा और बीजापुर का विलय होता है औरंगजेब के काल में सोलह सौ छियासी सत्तासी में जाके। अभी केवल अधीनता स्वीकार करिए, यानी कि हम एनुअल ट्रिब्यूट देते रहेंगे, आपको वार्षिक कर देते रहेंगे और अपने जो सीमा है उसके अंदर स्वायत्त शासन करते रहेंगे। शाहजहां ने औरंगजेब को दक्कन का दो बार गवर्नर बनाया, ये बहुत महत्वपूर्ण है। अभी आप देखो शाहजहां भी दक्कन का गवर्नर रह चुका था और औरंगजेब भी दक्कन का गवर्नर है जो आगे चल के फिर बादशाह बनता है। बट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि शाहजहां ने औरंगजेब को दक्कन का गवर्नर कब बनाया, तो कालखंड याद रखिए 1636 से 44 तक बनाया है। फिर सोलह सौ बावन में बनाता है और सोलह सौ बावन से लेके वो सत्तावन अट्ठावन तक जब तक उत्तराधिकार का युद्ध होता है तब तक वो दक्कन का ही गवर्नर है। अब आते हैं मध्य एशिया नीति के ऊपर। सबसे पहले कंधार देख लेते हैं। जैसा कि हमको पता है, जहांगीर जब मैंने आपको पढ़ाया था, या जहांगीर नहीं बल्कि बहुत पहले से इसकी शुरुआत होती है, तो जो कंधार है इसकी शुरुआत ईरान के साथ जो संबंध है मुगलों के, उसके ऊपर ही पूरी बेस्ड है ये कहानी। हुमायूं पे हमने बात की थी कि हुमायूं को किस तरह से ईरानियों ने मदद की थी अपना क्षेत्र वापस जीतने के लिए, तो उसने क्या क्या वादे किए थे। तो जो ईरानी थे वो कंधार के ऊपर अपना अभी भी हक समझते थे। और शाह अब्बास की हमने बात की थी जहांगीर के साथ शाह अब्बास के क्या रिलेशन थे। इसके बाद शाह सफ़ी होता है इस समय, जिस समय शाहजहां यहाँ पर शासन कर रहा है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, याद करते चलिए। शाह सफ़ी शाहजहां का कंटेम्प्रेरी है। शाह अब्बास, शाह अब्बास जो था ये जहांगीर का कंटेम्प्रेरी था। तो यहाँ से प्रश्न भी पूछा जा सकता है आपसे, नॉर्मल वन लाइनर आ सकता है, मैच द फॉलोइंग आ सकता है। तो शाह सफ़ी जो है ये अली मीर को दूत बनाकर भेजता है शाहजहां के दरबार में, और शाहजहां भी मीर बरका को भेजता है। तो ये दोनों नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, किसने किसको दूत बना के भेजा। शाहजहां भेजता है मीर बरका को, लेकिन जो अब यहाँ पे भी एक शासक है अली मर्दान नाम का, अली मर्दान कंधार पे शासन कर रहा है। और जो शाह सफ़ी है इसको ऐसा लगता है कि जो अली मर्दान है ये शायद शाहजहां के साथ मिल जाएगा, तो ये इसकी मदद नहीं करता। और अली मर्दान इसी वजह से जो कंधार है वो शाहजहां को सौंप देता है। लेकिन ईरानी फिर से सोलह सौ उनचास में इसको कंधार को कब, अपने कब्जे में करने में सफल हो जाते हैं और इसको छुड़ाने के लिए शाहजहां दो बार औरंगजेब को भेजता है और एक बार दारा शिकोह को भी भेजता है, लेकिन दारा शिकोह भी नहीं जीत पाता और औरंगजेब भी इसको जीत नहीं पाता। लेकिन कहानी कुछ ऐसी है कि दारा शिकोह को जब यहाँ दारा शिकोह को भेजता है तो दारा शिकोह एकदम भर के जाता है कि मैं एक हफ्ते के अंदर, मतलब बड़ी बड़ी डींगे हाँकता है कि मैं अभी इसको जाके तुरंत जीत लूंगा। और यहाँ पे इसको शाह बुलंद इकबाल की उपाधि दी जाती है, शाह बुलंद इकबाल।
शाह बुलंद इकबाल की उपाधि दी जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, शाह बुलंद इकबाल की उपाधि इसको किस मौके पे दी गई है? जब वो कंधार के ऊपर आक्रमण करने जा रहा है तब दी जाती है, लेकिन जीत वो भी नहीं पाता। फिर आते हैं बल्ख के ऊपर, और बल्ख में तो गृह युद्ध चल रहा होता है। बल्ख में गृह युद्ध जो चल रहा होता है तो नज़र मोहम्मद यहाँ का शासक है और ये शाहजहां से मदद मांगता है, लेकिन शाहजहां वहाँ पे मदद भेजने की जगह उसके उस पूरे एरिया पे कब्जा कर लेता है। तो सिविल वॉर का एक तरह से फायदा उठाता है और ईरानियों के लेकिन दबाव में आके इसको ये भी छोड़ना पड़ता है। तो अब्दुल हमीद लेकिन यहाँ पे ये बहाना देता है कि भाई वहाँ के संसाधन जो थे वो पर्याप्त नहीं थे और जो वहाँ पे सेनाएं रहती थी उनकी सैलरी भी नहीं निकल पाती थी, तनख्वाह भी नहीं आ पाती थी फॉर आर्मीज, जो आर्मी की सैलरी थी वो नहीं आ पाती थी यहाँ से। तो ये अब्दुल हमीद हमको बताता है, लेकिन ये जो शाहजहां की पूरी मध्य एशियाई नीति है ये पूरी विफल हो जाती है। वो दोनों जगह अपने सैन्य अभियान भेजता है, बल्ख में और कंधार में, लेकिन कंधार भी नहीं जीत पाता और बल्ख भी नहीं जीत पाता, जिसकी वजह से आगे चल के जो इतिहासकार हैं, जो अभी आधुनिक इतिहासकार हैं, उन्होंने इसकी आलोचनाएं भी की हैं कि भाई इसके पास सैन्य बहुत ज़्यादा शक्ति नहीं थी या फिर बहुत अच्छा सेना नायक नहीं था, क्योंकि जब इसको जो साम्राज्य मिला था वो तो पहले से संगठित था और भारत के बाहर से कोई आक्रमण हुए नहीं, यही दो आक्रमण थे जिसको इसको ये डील नहीं कर पाया। शाहजहां के पुत्र और पुत्रियों के बारे में देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब हम पढ़ेंगे अपना उत्तराधिकार का युद्ध तो ये महत्वपूर्ण हो जाएगा। दारा, जैसे मैंने आपको बताया, सबसे बड़ा बेटा था, इसको सबसे बड़ा मनसब दिया गया है पूरे mughal history में, साठ हजार का मनसब है। तो यहाँ से प्रश्न भी बनता है सबसे ज्यादा बड़ा मनसब mughal history में किसको दिया गया, तो वो दारा को दिया गया है। और इसको इलाहाबाद की सूबेदारी देता है, इलाहाबाद का सूबेदार पहले बनाता है, उसके बाद फिर इसको पंजाब का सूबेदार बनाता है। तो पंजाब की और इलाहाबाद की सूबेदारी दी जाती है, दारा को साठ हजार का मनसब दिया जाता है। और दारा के विषय में बहुत सारे इतिहासकारों ने बहुत कुछ बोला है, जैसे लेनपुल ने इसको बोला है लिटिल अकबर, तो नाम इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन आ जाते हैं कि किस इतिहासकार ने किसको क्या बोला। तो लघु अकबर बोला है, लघु अकबर केवल इसके जो धार्मिक विचार थे उसकी वजह से इसको बोला गया है, बाकी लेनपुल ने भी इसकी बहुत जमजम के बुराई की है और इसको बल्कि यहाँ तक बोला है कि चापलूसों से घिरा हुआ रहता था, चापलूस इसके चारों तरफ रहते थे, इसको निर्णय लेने में थोड़ा सा असमंजस होता था और बहुत ही ज़्यादा प्राउड फील करता था, मतलब प्राउड ही आदमी था, बहुत ज़्यादा घमंड में रहता था और सेना नायक अच्छा नहीं था, ऐसा काफ़ी इतिहासकारों ने बोला है, लेनपुल ने भी बोला है। शाह शुजा जो है इसने शिया मत ग्रहण कर लिया था, जबकि हमको पता है जितने भी मुगल्स हैं वो सारे सुन्नी हैं। और शिया मत क्यों ग्रहण किया ऐसा कोई इनका धार्मिक झुकाव नहीं है, बल्कि शाह शुजा के बारे में इतिहासकारों ने जो इतिहासकार उन्होंने ये बोला है कि शाह शुजा को संगठन बनाने की क्षमता थी और इसी वजह से इसने शिया मत स्वीकार किया, क्योंकि ये बंगाल का सूबेदार था और बंगाल का सूबेदार होने की वजह से इसने शिया मत का ये अनुयायी बनता है, जिससे कि इसको वहां के सरदारों का सपोर्ट मिल सके जब ये उत्तराधिकार का युद्ध हो। औरंगजेब को दक्कन का सूबेदार बनाया था, जैसे पहले ही बता चुके हैं।
और मीर जुमला के साथ मिलके इसने आगरा की तरफ चढ़ाई की थी। सबसे छोटा बेटा है मुराद, मालवा और गुजरात का सूबेदार है ये। और जहां आरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में, जहां आरा के ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं। औरंगजेब ने इसको साहिबा तो ज़मानी की उपाधि दी थी, लेकिन ये जो उपाधि दी थी ये मरने के बाद दी गई थी, ये महत्वपूर्ण है, मरने के बाद उपाधि दी थी। और यही जहां आरा थी जिसने शाहजहां की बहुत ज़्यादा केयर करी है जब औरंगजेब उसको कारागार में डाल देता है। और ये शाहजहां सॉरी जहां आरा इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि सूफिज्म से जो प्रश्न आते हैं ना, वहां से भी इसके ऊपर प्रश्न आ जाते हैं। जैसे जो ये जहां आरा थी, ये मीर मियाँ और मुल्ला शाह बदख्शी जो कि कादरी सिलसिले के थे, आ, मुल्ला शाह मुल्ला शाह बदख्शी और मीर मियाँ इनकी शिष्य थी, तो इनकी डिसिपल थी, इनकी शिष्य थी जहां आरा, और कादरी सिलसिले से थे ये दोनों। ये ये भी इंपॉर्टेंट है, आपसे सूफिज्म में सवाल आ जाएगा कि मीर शाह बदख्शी सॉरी मुल्ला शाह बदख्शी और ये मीर मियाँ किस सिलसिले के थे, तो ये कादरी सिलसिले के थे। कादरी सिलसिले के दोनों सूफी थे और इन्हीं की ये डिसिपल थी, इन्हीं की ये शिष्य थी, शिष्या थी। और इसको दफनाया गया है निजामुद्दीन औलिया की जहाँ पे कब्रगाह बनाई थी, जहाँ पे मकबरा बना है, वहीं पे इसको भी दफनाया गया है। इसके अलावा दो नाम और आते हैं, रोशन आरा और गौहर आरा। तो अब ये जो तीनों बहनें हैं, जहां आरा, जहां आरा क्योंकि दा, जो दारा था उसका भी जो धार्मिक झुकाव था, और जहां आरा का जो जो बुद्धिजीवी थी जहां आरा जिस तरह की, तो उसने हमेशा जो उत्तराधिकार का युद्ध हुआ है उसमें दारा का सपोर्ट किया है। जबकि जो रोशन आरा थी उसने औरंगजेब का सपोर्ट किया था, और जो गौहर आरा थी उसने मुराद का सपोर्ट किया था। लेकिन जो शाह शुजा है उसको किसी ने सपोर्ट नहीं किया। तो ये इंपॉर्टेंट है, जो तीनों बहनें हैं, हो सकता है आपसे एग्जाम में इस तरह से पूछ भी ले कि किसने किसको सपोर्ट किया, तो ये इंपॉर्टेंट है। और मुराद के बारे में एक और चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लिख सकते हैं कि हिस्टोरियन ने इसको कुल कलंक कहा है, कुल कलंक। तो हो सकता है पूछ ले शाहजहां के किस बेटे को कुल कलंक बोला है इतिहासकारों ने, तो शाहजहां के बेटे मुराद को कुल कलंक बोला है। अब आते हैं उत्तराधिकार के युद्ध की लड़ाई, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है। क्रम पूछा जाता है, कहाँ पे लड़ाई हुई वो पूछी जाती है, किसके किसके बीच कौन सी लड़ाई हुई वो पूछा जाता है। तो सबसे पहले तो होती है बहादुरपुर की लड़ाई, जो कि होती है चौदह फरवरी सोलह सौ अट्ठावन, चौदह फरवरी सोलह सौ अट्ठावन, जब शाहजहां जो है बीमार पड़ा होता है और ये लड़ाई होती है बहादुरपुर। एक्चुअली बहादुरपुर है कहाँ पहले तो आप वो जान लो, वाराणसी के पास एक जगह है, वाराणसी के पास एक जगह है बहादुरपुर, जहाँ पे अब शाह शुजा, मैंने आपको बताया बंगाल में था, तो शाह शुजा को जब पता चलता है तो सबसे पहले वही अपने आप को डिक्लेयर करता है कि मैं बन जाऊंगा बादशाह, और वो भागता है टुवर्ड्स आगरा कि वो जो थ्रोन है उसको कैप्चर कर ले, आगरा की तरफ भागता है। लेकिन उसको बनारस के पास ही दारा की जो सेना है, एक्चुअली दारा तो नहीं है, दारा की सेना के दो सेनापति हैं जिनका नाम है जयसिंह और सुलेमान शिको। तो सुलेमान शिको जो है ये तो दारा शिको का ही बेटा है, सुलेमान शिको, और ये जो जयसिंह हैं ये हैं आमेर के राजा। तो ये दोनों जाके बहादुरपुर में शाह शुजा को हरा देते हैं। तो एक तरफ तो हो गए सुलेमान शिको और जयसिंह, और दूसरी तरफ है कौन, शाह शुजा। तो शाह शुजा की इसमें हो जाती है हार। इसके बाद धर्मट की लड़ाई। अब क्यों? क्योंकि शाह शुजा इधर बंगाल से निकला है तो जाहिर सी बात है औरंगजेब भी नीचे दक्कन से ऊपर चलेगा। दक्कन से ऊपर चलते समय धर्मट, धर्मट जो पड़ता है ये आपका पड़ता है उज्जैन के पास। उज्जैन जैसा कि आपको पता है एमपी में है। तो जब वो नीचे से चल रहा है और फौज ऊपर से आ रही है तो एक मिडिल पॉइंट है जिसका नाम है धर्मट, जहां एक गांव है उज्जैन के पास। यहाँ पे पंद्रह अप्रैल, पंद्रह अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन को लड़ाई होती है, जिसको हम बोलते हैं धर्मट की लड़ाई। और इस समय जो शाही सेना है वो है जसवंत सिंह, जोधपुर के जसवंत सिंह, जसवंत सिंह ऑफ जोधपुर, और इनके साथ हैं कासिम खान, प्लस कासिम खान। अब ये औरंगजेब इतना शातिर है कि अकेले नहीं आता, गुजरात से उसको भी बुला लेता है अपने भाई मुराद को। तो दूसरी तरफ कौन है? दूसरी तरफ है औरंगजेब और मुराद। लेकिन इस लड़ाई में ये जो जसवंत सिंह और जो जोधपुर का जो कासिम खान है ये हारते हैं, और जो जसवंत सिंह है वो यहाँ से भाग जाता है। और इस समय इसी, इसी युद्ध में मुर्शिद कुली खां की भी मृत्यु होती है, जो कि लड़ता है किसकी तरफ से, औरंगजेब की तरफ से। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मुर्शिद कुली खां की मृत्यु किस युद्ध में हुई और मुर्शिद कुली खां किसकी तरफ से लड़ा। तो मुर्शिद कुली खां जो है ये उत्तराधिकार के युद्ध में औरंगजेब की तरफ से लड़ता है और इसकी मृत्यु हो जाती है धर्मट की लड़ाई में। तो एक क्वेश्चन याद रखनी है, क्योंकि आपसे एग्जाम में पूछेगा कि बहादुरपुर की लड़ाई में जो शाही सेना है उसका नेतृत्व कौन कर रहा था, तो राजा जयसिंह और सुलेमान शिको कर रहा था। उसके बाद धर्मट की लड़ाई में पूछ सकते हैं, जसवंत सिंह था जोधपुर का, कासिम खान था मुगल सेना की तरफ से, औरंगजेब, मुराद, मुर्शिद कुली खां एक तरफ से, जिसमें मुर्शिद कुली खां की मृत्यु हो गई। इसके बाद आते हैं हम सामूगढ़ की लड़ाई के ऊपर। तो सामूगढ़ की लड़ाई होती है उनतीस मई, उनतीस मई सोलह सौ अट्ठावन। अब क्योंकि उज्जैन में वो जीत गया है तो जाहिर सी बात है और ऊपर चलेगा, आगरा की तरफ ही जाना है। तो ये सामूगढ़ जो है ये एकदम आगरा के पास है, नियर आगरा। यहाँ पे ये हराता है दारा को। कौन? औरंगजेब और मुराद मिलके हराते हैं दारा को। दारा हार के भाग जाता है यहाँ से, और दारा हार के भागता है। और इसी बैटल के बाद जो शाहजहां है उसको कैद कर लेता है Aurangzeb. Shahjahan imprison, Shahjahan was imprisoned after this battle. इसी युद्ध के बाद शाहजहां को उठा के जेल में डाल देता है औरंगजेब, और अपना अपनी तख्तपोशी करता है। इसी युद्ध के बाद अपनी तख्तपोशी करता है। औरंगजेब की जो ताजपोशी है वो दो बार हुई है। एक है सामूगढ़ की लड़ाई के बाद हुई, क्योंकि दारा भाग गया है जो प्रबल दावेदार था, और प्रबल दावेदार भाग गया है, एक भाई साथ में है, दूसरा भाई भाग के बैठा हुआ है बंगाल में। और क्योंकि इसने औरंगजेब को मुराद, औरंगजेब ने मुराद को पहले ही फुसला लिया था कि आ, हम दोनों मिल बांट के या जो भी करेंगे शासन करेंगे, जो भी उसने अपने आ, इसको अपने आ, अपने हक में मना लिया था, और मुराद भी इसके साथ ही था। अब इस युद्ध के बाद ये शाहजहां को भी कैद कर लेता है और इस युद्ध के बाद ये मुराद को भी कैद कर लेता है। मुराद को भेज देता है ग्वालियर की जेल में। सामूगढ़ की लड़ाई के बाद एक तरह से दार, जो दारा है उसकी पूरी की पूरी शक्ति एक तरह से नष्ट हो जाती है और वो भागता है नॉर्थ वेस्ट की तरफ, उत्तर पश्चिम की तरफ, भाग के राजस्थान, गुजरात, गुजरात तक पहुंचता है, गुजरात पे कब्जा कर लेता है, लेकिन दक्कन जाने की बजाय वो वापस फिर से वहीं पे पहुंच जाता है युद्ध लड़ने। और आगे की हम बैटल देखते हैं इसके ऊपर। खजुआ, पहले हम खजुआ की लड़ाई देख लेते हैं, फिर देवराई है, क्योंकि देवराई की जो लड़ाई है वही अंतिम लड़ाई है जो दारा और औरंगजेब में होती है। लेकिन जो खजुआ की लड़ाई है ये होती है शुजा। अब क्योंकि हमें पता है शुजा तो बैठा है बंगाल में, तो शाह शुजा जो है, शाह शुजा ने देखा कि दारा भाग गया है, औरंगजेब और मुराद हैं आगरा में, तो शाह शुजा भी बंगाल से चलता है आगरा की तरफ। तो खजुआ में लड़ाई होती है दोनों की, जिसमें अब ये जो जसवंत सिंह, बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है जसवंत सिंह। हमने देखा अभी थोड़ी देर पहले लड़ाई में धर्मट के जब युद्ध होता है तो जसवंत सिंह भाग जाता है, लेकिन जो मिर्जा राजा जयसिंह है वो अब तक ये समझ जाता है कि दारा जो है उसके पास वो काबिलियत नहीं है कि वो बादशाह बन सके, और औरंगजेब इस समय बहुत स्ट्रांग पोजीशन में है, तो औरंगजेब की तरफ वो आ जाता है, औरंगजेब उसको मिला भी लेता है। और औरंगजेब के अंदर ये सूझबूझ थी कि वो इस चीज़ को दिल पे नहीं लेके बैठा कि धर्मट के युद्ध में शाही सेना का नेतृत्व कर रहा है जसवंत सिंह या फिर बहादुरपुर में जो है वो जयसिंह बैठा हुआ है, वो जसवंत सिंह को भी अपनी तरफ मिलाना चाहता है। और इस कार्य के लिए वो जयसिंह को बोलता है, जयसिंह जसवंत सिंह को मना भी लाता है और जसवंत सिंह आ भी जाता है औरंगजेब की तरफ से लड़ने, लेकिन वो औरंगजेब के ही कैंप लूट के भाग जाता है यहाँ पे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, Jaswant Singh, Jaswant Singh looted camps of Aurangzeb. कौन सी बैटल थी वो, तो ये इंपॉर्टेंट है, बैटल कौन सी थी, खजुआ की लड़ाई। खजुआ की लड़ाई में जसवंत सिंह औरंगजेब के कैंप लूट के भाग जाता है। लेकिन इसके बावजूद हम देखेंगे जब उत्तराधिकार का युद्ध समाप्त हो जाएगा और वो बादशाह बन जाता है पूरी तरह से, औरंगजेब निर्विवाद बादशाह बन जाता है, तो फिर से जसवंत सिंह को अपनी तरफ ले लेगा और किस तरह से उसको मनसब वनसबदारी देगा। बट जसवंत सिंह इतना इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है कि ये शिवाजी के अगेंस्ट हमने बहुत सारे जो विवाद हैं वो इसके बारे में पढ़ा है कि शायद ये शिवाजी को भी मदद करता था जब इसको दक्कन भेजा, फिर इसको नॉर्थ वेस्ट भेज देता है औरंगजेब। तो इसको हम डिस्कस करेंगे जब हम कभी राजस्थान की हिस्ट्री पढ़ेंगे। इसके बाद आते हैं देवराई की लड़ाई। अच्छा, इसकी मैंने डेट नहीं डाली, शायद खजुआ की लड़ाई होती है पाँच जनवरी, पाँच जनवरी सोलह सौ उनसठ। तो ये बहुत ही लंबा टाइम पीरियड है। जिसे आप देखें सामूगढ़ की लड़ाई हुई थी उनतीस मई सोलह सौ अट्ठावन, उसके काफी टाइम के बाद खजुआ की लड़ाई होती है और इसके कुछ ही समय के बाद हो जाती है लड़ाई देवराई की, जो कि होती है तेरह मार्च तेरह मार्च सोलह सौ उनसठ। तो इतिहासकारों ने इसका, इसकी बहुत आलोचना की है कि अगर दारा बजाय इसके कि वो वापस फिर से आके लड़ाई लड़ता और बजाय इसके वो दक्कन में जाके अपनी स्थिति को अगर मजबूत करता तो शायद प्रबल दावेदारी कर सकता था और औरंगजेब को परेशान भी कर सकता था। लेकिन वो फिर से आके लड़ाई लड़ता है और औरंगजेब उसको यहीं पे कैप्चर कर लेता है। औरंगजेब उसको कैप्चर करके दिल्ली की सड़कों पे हाथी के ऊपर मतलब इस तरह से उसकी बहुत बेइज्जती की गई है और इस बेइज्जती का पूरा का पूरा जो ब्यौरा है वो देता है हमको बर्नियर। बर्नियर एक यात्री है और हमने ट्रैवलर्स पढ़ाए थे तो बर्नियर का जिक्र किया था। तो बर्नियर हमको बताता है अपनी किताब ट्रेवल्स इन मुगल इंडिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बुक पूछी जाती है, ट्रेवल्स सॉरी इन है, ट्रेवल्स इन मुगल इंडिया। तो ये मुगल की स्पेलिंग गलत नहीं लिखी है मैंने, ये ऐसा ही है, मुगल है, मुगल एम यू नहीं है इसमें, ट्रेवल्स इन मुगल इंडिया लिखी है। ऐसे ही ट्रेवनियर ने भी एक अपनी पुस्तक लिखी है ट्रेवल्स इन इंडिया करके, तो ये कई बार पुस्तक भी पूछी जाती है। तो यहाँ पे हमको ये बताता है बर्नियर की किस तरह से उसकी बेइज्जती करता है औरंगजेब और उसके ऊपर आरोप लगाता है। अब आरोप क्या लगाता है कि ये धर्म का विरोधी था और धर्म का इस तरह से इसने विरोध किया है, इसके ऊपर आरोप लगा के इसके ऊपर मुकदमा चलाता है और मुकदमा चला के इसको मरवाता है। मरवाने के बाद इसको हुमायूं टॉम, जो हुमायूं का मकबरा है वहां पे इसको दफना दिया जाता है। तो हुमायूं के मकबरे में बहुत सारे और भी शासकों को दफनाया गया, शासक तो नहीं कहेंगे, हाँ शासक भी दफनाए गए हैं। और हुमायूं मकबरा बहुत महत्वपूर्ण है इतिहास में, क्योंकि वहाँ पे बहादुर शाह जफर को भी वहीं से गिरफ्तार करता है, करते हैं अंग्रेज, जब वो मिर्जा गालिब के साथ छुप के बैठा होता है। और हुमायूं के मकबरा में, मकबरे में करीब ग्यारह शाही परिवार के लोग दफन हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसकी आर्किटेक्चर भी मैंने पढ़ाई थी। आते हैं शाहजहां के अंतिम दिनों के ऊपर, फिर हम कुछ उसके जीवन से जुड़े हुए कुछ facts पढ़ेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम में। सितंबर सोलह सौ सत्तावन में शाहजहां बीमार पड़ गया था, जैसे मैंने आपको बताया। उसके बाद फिर उत्तराधिकार का युद्ध लड़, लड़ते हैं, जिससे उसकी हालत बहुत नाजुक होती है। और सामूगढ़ के युद्ध के बाद औरंगजेब ने अपने पिता को आगरे के किले में ही कैद कर लिया। सोलह सौ छाछठ में उसकी मृत्यु होती है। तो सोलह सौ छाछठ और सोलह सौ अट्ठावन कितना लंबा टाइम पीरियड है, आठ साल कैद रहता है। और आठ साल की कैद में जो जहां आ रहा है वो उसकी बहुत ज़्यादा केयर करती है, और शायद इसी वजह से जहां आरा के मरने के बाद उसको साहिबा उस ज़माने की उसने उपाधि दी औरंगजेब ने। हालांकि उसकी उपाधि देने के और भी रीज़न थे। और जहां आरा के विषय में मैं एक फैक्ट बताना और भूल गया आपको कि उसको सूरत का जो राजस्व था वो भी उसके नाम किया हुआ था। उसको सूरज, सूरत जो एक पोर्ट सिटी है गुजरात में, वहाँ का जो राजस्व आता था वो जहां आरा को दिया जाता था। खफी खान ने शाहजहां के काल को भारत का स्वर्ण युग माना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है खफी खान आपके लिए। इसने एक पुस्तक लिखी है बहुत अच्छी, इसका नाम है मुंतखब, मुंतखब उल लुबाब।
और इसका नाम नहीं है खफी खान, इसको खफी खान के नाम की उपाधि दी है मोहम्मद शाह ने। और जैसे कि इसने बहादुर शाह, जो बहादुर शाह प्रथम था, उसको इसने शाह बेखबर बोला है। औरंगजेब की भी इसने बहुत सारी बातें की हैं। औरंगजेब के काल का इसने इतिहास लिखा है, बड़ा छुप छुप के लिखा है, क्योंकि औरंगजेब ने इतिहास को सार्वजनिक रूप से लिखने के लिए प्रतिबंध लगा दिया था, तो इसलिए इसका नाम खफी खान करके ऐसे कुछ दिया है मोहम्मद शाह ने। अब आते हैं कुछ अंतिम महत्वपूर्ण तथ्य के ऊपर। शाहजहां ने रुपया और दाम के बीच आना नामक एक सिक्का चलवाया। ये जो रुपया सिक्का था ये चलवाया था शेरशाह सूरी ने। किस धातु का बना था? ये था चांदी का। चांदी का रुपया चलवाया था जो शेरशाह सूरी ने। ये आगे चल के अंग्रेजों के समय तक चलता रहता है। और ये दाम जो सिक्का है ये है तांबे का। तो प्रश्न पूछा जाता है रुपया किस धातु से बना या दाम किस धातु से बना। इन दोनों धातु के बीच में उसने शाहजहां ने एक सिक्का चलवाया जिसका नाम था आना। संगीत में उसकी गहरी रुचि थी और ध्रुपद जो है ये इसका बहुत ही प्रिय राग था। जैसा हमको पता है ध्रुपद जो है तानसेन का भी प्रिय राग था। ध्रुपद के बारे में हम पढ़ते हैं सल्तनत काल में। सल्तनत काल में हम किसका नाम पढ़ते हैं? सल्तनत काल में हम पढ़ते हैं एक नायक गोपाल नाम का संगीतकार। संगीतकार है नायक गोपाल, जो कि इसके जो ध्रुपद, जो ध्रुपद राग है इसका ब्रज भाषा में ट्रांसलेशन करता है। ब्रज भाषा में ट्रांसलेशन करता है नायक गोपाल। और ये है आपके अलाउद्दीन खिलजी के समय में, एके के टाइम पे है और अमीर खुसरो के साथ समकालीन है। तो आप इस एके को अलाउद्दीन खिलजी भी समझ सकते हैं, अमीर खुसरो भी समझ सकते हैं। इसके अलावा मुंशी बनवारी दास ने इसी समय प्रबोध चंद्रोदय का फारसी अनुवाद किया है। महत्वपूर्ण है आपके लिए बहुत सारे नाम जो अगली लाइन में दिए हैं, कविंद्राचार्य, हरिनारायण मिश्र, वंशीधर मिश्र, सुंदरदास, चिंतामणि, ये सारे के सारे संस्कृत कवि थे जो कि शाहजहां के समय में थे, शाहजहां के कोर्ट में थे। इसके अलावा इसका कोर्ट पोएट था जगन्नाथ। जगन्नाथ को पंडित राज की उपाधि दी गई है, लेकिन इसमें हम थोड़ा सा एक डाउट पाते हैं। कुछ किताबों में ये दिया है कि जगन्नाथ को पंडित राज की उपाधि दी है जहांगीर ने। जैसा कि आप एस सी वर्मा अगर पढ़ेंगे तो एस सी वर्मा में दिया हुआ है कि जहांगीर ने इसको पंडित राज की उपाधि दी है और ये कोर्ट पोएट जहांगीर का भी था, ये कोर्ट पोएट शाहजहां का भी था। और कुछ किताबों में ऐसा दिया है कि शाहजहां ने इसको, जगन्नाथ को महाकवि राय की उपाधि दी है, ना कि पंडित राज की। तो हो सकता है ये डाउटफुल क्वेश्चन हो, जिस तरह से एक क्वेश्चन आया था कि जदरूप गोसाई से मिलने कौन गया, अकबर या फिर जहांगीर, तो हालांकि गए दोनों ही थे, बट ऑप्शन कोड में नहीं दिया था, सिंगल ऑप्शन था उस साल जो नेट में क्वेश्चन आया था। इसके अलावा लाल खान एक म्यूजिशियन था, संगीतकार था, जिसको गुण समंदर की उपाधि देता है शाहजहां, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस समय मुगल चित्रकारी में दैवी तत्व डालने शुरू हो गए थे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट facts थे शाहजहां से जुड़े हुए, और भी बहुत सारे facts हैं जो मैं क्विज के जरिए अपने यूट्यूब चैनल पर डालता रहूँगा, तो आप उससे जुड़े रहिए और मेरे क्विज में पक्का बरकरार रहिएगा। मिलता हूँ आपसे अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।